राजस्थान से इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकलकर सामने आ रही है कि राजस्थान में 23 नवंबर को होने जा रहे विधानसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी ने 41 सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। भाजपा ने इस बार चुनाव में 7 सांसदों को भी चुनाव में उतार दिए हैं, जिसकी वजह से कई सीटों पर पहले से लड़ते रहे नेता नाराज हो गए हैं। सोमवार को आई नई सूची में 31 नए चेहरे हैं। जिन नेताओं के टिकट कटे हैं उनमें से कई पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje के करीबी है। पार्टी सूत्रों का कहना है कि समर्थकों का टिकट कट जाने की वजह से वसुंधरा भी नाखुश है। पार्टी अब डैमेज कंट्रोल मोड में दिख रही है और नाराज नेताओं से संपर्क करके मनाने की कवायद शुरू कर दी गई है। सोमवार रात पार्टी के चुनाव प्रभारी प्रहलाद जोशी स्थिति का जायजा लेने के लिए जयपुर पहुंचे। उन्होंने मंगलवार को पत्रकारों से कहा, हम नेताओं से बात करेंगे और उन्हें मना लेंगे। ये पार्टी का आंतरिक मामला है। पार्टी की कोशिश नेताओं को बागी होने और निर्दलीय लड़ने से रोकना है। इससे पहले हिमाचल प्रदेश में बागी नेताओं की वजह से पार्टी को नुकसान उठाना पड़ा था। झोटवाड़ा सीट से पार्टी ने मोदी सरकार में मंत्री रहे सांसद राज्यवर्धन सिंह राठौड़ को उम्मीदवार बनाया है। इस वजह से यहां के प्रमुख नेता राजपाल शेखावत नाराज हो गए हैं। उनके समर्थकों ने जो खुलकर नाराजगी जाहिर की। टिकट बंटवारे के बाद समर्थकों ने शेखावत के आवास पर एकत्रित होकर उनके समर्थन में नारेबाजी की। इसके अलावा जयपुर में बीजेपी दफ्तर तक मार्च भी निकाला। शेखावत ने टिकट कटने पर हैरानी जताई। उन्होंने कहा कि पिछले 15 सालों से वे इस सीट पर मेहनत करते आ रहे हैं और 2 बार जीत दर्ज की। इसी तरह नगर सीट से अनीता सिंह का टिकट कटा तो वे भी नाराज हो गई है। अनीता ने कहा कि वे इस सीट से मजबूत दावेदार थी, लेकिन पार्टी ने एक ऐसे उम्मीदवार को टिकट दिया जो 2018 में बड़े अंतर से हार गया था। अनीता ने कहा कि वे समर्थकों से बात करने के बाद तय करेगी कि क्या करना है। पार्टी ने जवाहर सिंह बेडम को नगर सीट से उतारा है। वे पूर्व में मंत्री भी रह चुके हैं। विद्याधर सीट से विधायक नरपत सिंह राजवी भी नाराज है। उनके एक करीबी नेता ने पहचान गोपनीय रखने की शर्त पर कहा कि सभी पार्टी के फैसले पर हैरान हैं, इसलिए उन्होंने इस बात से इनकार किया कि वे बागी हो सकते हैं या निर्दलीय लड़ सकते हैं। सोमवार रात और मंगलवार को टिकट कटने से नाराज कई नेताओं ने vasundhara raje से मुलाकात की है। बीजेपी नेता राजपाल सिंह शेखावत, अनीता समेत कई नेताओं के वसुंधरा से मुलाकात की जानकारी पार्टी सूत्रों ने दी है। उन्होंने बताया कि खुद वसुंधरा भी अपने समर्थकों का टिकट कट जाने से असंतुष्ट है। हालांकि उन्होंने सार्वजनिक रूप से कुछ नहीं कहा है और उम्मीदवारों के नामों का ऐलान होने के बाद एक्स पर उन्हें बधाई दी है। राजस्थान में बीजेपी ने भले ही अपने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कांग्रेस पर बड़ा बना ली हो, लेकिन इससे टिकट के दावेदार नाराज हो गए हैं। पहली लिस्ट में vasundhara raje समर्थकों को टिकट नहीं मिले हैं। चर्चा है कि दूसरी लिस्ट भी vasundhara raje समर्थक नेताओं के होश उड़ा सकती है, क्योंकि सबसे ज्यादा मारामारी जयपुर की सीटों को लेकर है। पहली लिस्ट में जयपुर की झोटवाड़ा और विद्याधरन नगर से पार्टी प्रत्याशी बदल दिए गए हैं। दोनों ही नेता vasundhara raje समर्थक माने जाते हैं। माना जा रहा है कि दूसरी लिस्ट में बीजेपी मालवीय नगर से कालीचरण सराफ का टिकट काट सकती है। सराफ वसुंधरा सरकार में स्वास्थ्य मंत्री थे, वसुंधरा के बेहद करीबी नेता माने जाते हैं। इसी प्रकार आदर्श नगर से अशोक परनामी और बगरू कैलाश वर्मा का टिकट कट सकता है। पिछली बार दोनों ही जगहों को बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा था। माना जा रहा है कि बीजेपी इस बार यहां से प्रत्याशी चेंज कर सकती है। दोस्तों, वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।